काल कर्मो गुणाधीनो देहोऽयं पंचभौतिक कथम मन्यांस्तु गोपाये सर्पग्रस्तो यथा जयापर। Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada ji ने बताए, अपराकृत जगत का साथ, भगवान का साथ संपर्क करने का कोई दूसरा रास्ता नहीं है। एक ही रास्ता खुला है, वो अपराकृत शब्द ब्रह्म का सहारा लेना। अपराकृत जगत को देखने जाओ, भगवान को देखने का कोशिश करो तो आपको कानों का सहारा लेना पड़ेगा। You will have to take help of your hearing organ. कानों का सहायता लेना पड़ेगा। कानों के द्वारा ही अपराकृत जगत देखा जाता है। ये आंखों के द्वारा अपराकृत विषय वस्तु देखा नहीं जाता, संभव नहीं है। आप लोग शायद बचपन में पढ़े होंगे, वेद का दूसरा नाम है श्रुति। ये इसलिए नाम पड़ गया कि कानों कानों में ये बात सुनते सुनते Guru वैष्णव का पास, ऋषि मुनि, ऋषि मुनियों का पास सुनते सुनते शिष्यों लोगों ने कान के द्वारा इसको ग्रहण करते थे और उसका ब्रह्मचर्य जो ऐसा था कि सुनने का साथ साथ ही वो पूरा जितना सारे सुनते थे याद कर लेते थे। पहले ज़माने में लिखने का कोई व्यवस्था नहीं था, क्योंकि लिखने का व्यवस्था था लेकिन पेपर आदि नहीं था कुछ। लेकिन ये स्रोत पंथा में अपराकृत जगत का ज्ञान हमारा सामने आज भी आ रहा है। जो व्यक्ति Guru परंपरा के द्वारा स्रोत पंथा में अवस्थित नहीं है, इनके द्वारा अपराकृत जगत का कथा सुनना और बोलना संभव नहीं। वो बोलेगा कैसे? स्रोत पंथा क्या है? स्रोत पंथा यह है जो हमारा Guru परंपरा के अनुसार Guru वर्गों के द्वारा हमारा सामने जो अपराकृत जगत का मैसेज खबर आए हैं, वो सेवा करते करते, आचरण करते करते हम अगर सुने हैं वो सब Hari-katha को, सारे हमारा दिल में बैठ जाएगा। उसी कथा दूसरे के सामने कीर्तन करना, ये भी श्रौत कीर्तन होता है।
श्रौत कथा श्रवण, श्रौत कथा कीर्तन, इसी का विधान है। जो गुरु परंपरा में अवस्थित नहीं है, उसका ज्ञान प्रामाणिक नहीं है, उसका बोलने का ढंग अच्छा हो सकता, बहुत अच्छा प्रोफेशंसी है, बोल सकता बहुत कुछ सुंदर ढंग से, फिर भी उसका कथा में कोई बीर्जो जिसका पावर है नहीं रह सकता। जो श्लोक दे के मैं शुरू किया था उसको थोड़ा व्याख्या करके, परंपरा क्या चीज़ है, ये गौड़ियों वाले गौड़ीय मठ जो है इसका परंपरा कैसा है, इसका बारे में हम थोड़ा चर्चा करेंगे। जो श्लोक दे के शुरू किया था वो आपका नारद जी महाराज युधिष्ठिर महाराज का सामने कीर्तन किया था। इस श्लोक को भागवत में आता है। कब ये श्लोक को कीर्तन किया था? हमने ये बात को उठाया था शिव मंदिर में, थोड़ा सा टच किया था। जब पितृव्य अंध धृतराष्ट्र गांधारी मैया और विदुर जी बिना बोले राजधानी से चल पड़े और किसी को पता नहीं कि कहाँ गया। युधिष्ठिर महाराज सुबह का टाइम गुरु वर्गों का चरण में, अर्थात बुजुर्गों का कर चरण में, पितृव्य माता पिता का चरण में दंडवत करने के लिए घर में घुसे और देखे ना तो गांधारी मैया है, ना तो धृतराष्ट्र जी है, ना तो विदुर जी महाराज, खुल्लो तातो पितृव्य कोई नहीं है उपस्थित, घर खाली है। बड़ा भारी ढूंढा, शोर मचाया, कहाँ गया, बाद में पता चला नहीं है, किसी भी जगह मिल नहीं रहा। तब आंसू बहाने लगे और बोलने लगे, शायद मुझसे कुछ भूल हो गया होगा, अपराध, इसके कारण शायद ये लोग दुखी होके हमको छोड़ के चले गए। ये भी हो सकता कि गंगा में छलांग लगाए, गंगा में शरीर को शांत करने के लिए गंगा में कूद पड़े, हो सके। इतना रोना सुर वैष्णव इसको बोलता है। वैष्णवों का पहचान है, जितना भी आप उसका साथ गद्दारी करो, बेईमानी करो, उसको शरीर से विनाश करने का भी कोशिश करो, वैष्णवों का पहचान है, फिर भी उसका मंगल करके रहेगा। ये है वैष्णव। तमाम दुनिया को भगवत संबंध में दर्शन करना ये कोई मामूली बात नहीं है। तमाम जहां नेत्र परे किसी वस्तु, किसी व्यक्तियों में हर वक्त भगवान का स्मृति आ जाए, ये जगत भगवान की है, ये सब सारे जगत में जितना सारे मनुष्य है, सारे भगवान की है, सारे सृष्टि में जितना वैचित्र है, सब ठाकुर जी का है। यहाँ तक कि मैं भी ठाकुर जी का हूँ, मेरा कोई अलग सा परिचय है नहीं। युधिष्ठिर महाराज तथा पंचपांडव तो वैष्णव थे, उन्होंने बहुत रोया, उसका रोना देखकर नारद जी महाराज उनका सामने आ गए राजधानी में। जब नारद जी को आने देखा तो एकदम छलांग लगाकर उठा, चरणों में गिरा और पैर धुला के आसन में बैठा लिया और बहुत सारे बातें हुआ। नारद जी ने पहले प्रश्न किए, राजन आप दुखी हो, क्यों रो रहे हो, क्या कारण है? बोले महाराज क्या बताए, ऐसा है, नेत्रहीन है हमारा पितृव्यो धृतराष्ट्र जी महाराज, और गांधारी मैया भी आंखों में पट्टी लगाकर बैठे हैं, क्योंकि स्वामी को ये जगत देखने को नहीं मिलता है, कि हम पत्नी हम भी नहीं देखेंगे जगत को। इसी अवस्था में विदुर जी महाराज भी हमको नहीं मिल रहा है। काल रात को देखा, चर्चा भी हुआ बहुत, अशोभे होते ही गायब है, कहाँ है ये रहस्य मेरे को मालूम नहीं होता। आ, हमारा हम जुमा है, शायद हमने कुछ अपराध किया। नारद जी महाराज बहुत समझाया, राजन आप क्या समझते हो? जब बोले ये नेत्रहीन है, कहाँ चला गया, मेरा ऊपर निर्भर करते हैं, हम उनको देखभाल करते हैं, तो नारद जी ने तत्व ज्ञान को प्रकाशित करने के लिए ये श्लोक को बताया था। राजन तुम अपने को क्या समझते हो? दुनिया का रख, रख, रक्षा करने वाला तुम हो, किसी का जीवन को रक्षा करने वाला तुम हो, शरीर को क्या समझते हो तुम अपने को? इस समय ये श्लोक को बताया, बड़ा सुंदर श्लोक है। राजन काल कर्म गुणाधीनो देहो अयम पंचभौतिक। ये शरीर तो पंचभौतिक है, चाहे किसी का भी शरीर हो, ये दुनिया में किसी भी शरीर आपको देखने को मिले, सब शरीर पंचभौतिक है। ये तो आकार आकृति बाहर का है, दो दिन का बाद शमशान में जलाया जाएगा, सारे भस्म हो जाएगा मिट्टी में। केमिस्ट्री में बोलता है कार्बन जो है, कार्बन ब्लैक कार्बन मिट्टी में जाएगा, मैग्नीशियम पोटाशियम जो भी है केमिस्ट्री में, सब अपना अपना शरीर में सब, सब धातु, सब धातु थोड़ी सी परसेंटेज में आपका शरीर में है।
वो धातु का थोड़ा एक्सेस हो जाए तो तबीयत खराब हो जाए। जैसे arsenic very poisonous, mercury very poisonous, still शरीर में है थोड़ा परसेंटेज, लेकिन वो ज्यादा हो जाए वो मर जाएगा तुरंत। तो जब हमारा शरीर जल जाएगा, भस्म हो जाएगा, तो मिट्टी का जो पोर्शन है मिट्टी में चला जाए, और जो वायु है शरीर में वो वायु में चला जाएगा। क्षिति अपो जो वाटर पोर्शन है, जलने का समय में आवाज होता है, चर करके आवाज होती है, चर्बी आदि, ग्लिसरॉल एसिड, उससे ग्लिसरॉल एसिड पैदा होता है। जब कोई फास्टिंग करता है, किसी का शरीर में चर्बी है, उसमें फर्टिलाइजेशन होने का बाद ग्लिसरॉल एसिड एवं वाटर पैदा होता है। उसका बाद और भी रिएक्शन है। तो ऐसे करते करते देखा गया तो पानी का पोर्शन पानी में गया, वायु का पोर्शन वायु में गया, और जो स्पेस शरीर का अंदर स्पेस है, सिर्फ शरीर का अंदर नहीं, जो लोग बड़ा बड़ा वैज्ञानिक है, साइंटिस्ट है, वो जानते हैं। यहाँ तक कि लोहे का एक टुकड़ा दे दे आपको, ये लोहे का टुकड़े का अंदर भी स्पेस होते हैं। बड़ा आश्चर्य लगेगा, वहां कहाँ स्पेस है, लोहे तो एकदम सॉलिड है, उसमें तो कोई स्पेस दिखाई नहीं देता। You can not see, but still space is there. जो लोग केमिस्ट्री पढ़ता है, फिजिक्स पढ़ता है, वो जानते हैं हायर एजुकेशन में इंटरमोलिकुलर स्पेस रहता है, इंटरमोलिकुलर स्पेस, उसमें गैपिंग रहता है। तो स्पेस होगा ही, जो भी डेंसिटी हो वस्तु का। तो ऐसे हमारा शरीर में भी फांका जाएगा है स्पेस। ये सब क्या होता है, जहां का तहां वापस चला जाता है और आत्मा निकाल के दूसरा जन्म के लिए चला जाता है। उसका रहस्य है, इसका बारे में हम नहीं बताना चाहें क्योंकि समय अल्प है। काल कर्म गुणाधीनो, काल मतलब जो महाकाल जो एक एक करके सब वस्तु को हरण करते हैं। जब हम पैदा हुए थे उसके बाद धीरे धीरे हमारा शरीर का उन्नति हुआ, फिर जवानी आया, फिर बूढ़े पे आया, बुढ़ापा, फिर चले गए। ऐसा होते रहते हैं। शरीर का ये चेंजेबल जो अवस्था है, ये शरीर का है, आत्मा का नहीं है। आत्मा का कोई उम्र नहीं होता, काल भी बताया था। तो काल कर्म गुणाधीनो, काल महाकाल जो आपका हरण करते, काल जो आपका आयु को हरण करके ले जाते हैं। जैसे पेड़ का ऊपर देखो, वसंत समय में पेड़ का जितना सारे पुराना पत्ता है, एक एक करके हवा में ऐसा ऐसा निकलते गिर जाते हैं बसंत काल में। फिर नया पत्ता उदय होता है। आप सूर्य उदय का साथ साथ जब अस्त जाता है तो एक जैसे बसंत का गिरा हुआ पत्ता गिर जाते हैं ज़मीन में। हमारा एक एक सूर्य उदय होने का साथ साथ और अस्त होने का साथ साथ हमारा दिन का एक जो दिन है, हमारा दिन बसंत का गिरा हुआ पत्ता का मपी टूटते जाता है। अंग्रेज़ी में कहावत है, time and tide wait for none. समय और जो बहते हुए पानी किसी का लिए वेट नहीं करता। जो गंगा का पानी अभी अपने देखे, चाँद किया, स्नान किया, आचमन किया, वो पानी हमको ज़िंदगी में और नहीं, कहाँ चला गया समुंदर में। ऐसा करके रिश्तेदारी है, पिता, माता, भाई, बंधु, बहन, सबका साथ यही दो पल का संबंध है। उसके बाद कौन कहाँ जाए उसका कोई ठिकाना है नहीं। यही ज़िंदगी है, यही ज़िंदगी है वास्तव। भगवान छोड़ के जीवात्मा का कोई अपना आदमी कोई नहीं है। इतना बड़ा सच्चाई को कोई जान नहीं पाता, that is called illusion. आपका अंदर में भगवान बैठा हुआ है, जिसका साथ आपका आत्मा का दोस्ती है for infinity period, not that for eighty years और थर्टी इयर्स, फिफ्टी इयर्स, नहीं, अनंत काल आपका साथ दोस्ती भगवान का है। उपनिषद में बताया गया जो कभी भी परमात्मा जीवात्मा को छोड़, छोड़ते नहीं है, दो दोस्त है। उपनिषद में श्वेतस्वर, श्वेतस्वर, श्वेतसतर उपनिषद में आता है, कैसा सुंदर उदाहरण दिया है ऋषि मुनियों ने, कवियों ने। भले एक ही वृक्षों का एक डाल है, एक ही वृक्ष है, वृक्षों का एक डाल है, डाल में दो पंछी बैठे हुए हैं, दो पंछी, एक पंछी वो वृक्षों का जो फल है वो फल को आहार करते हैं, दूसरा जो पक्षी है निरन्य, निरन्य मतलब कुछ खाते हैं पीते नहीं है, चुपचाप देखते रहते हैं। और जो दूसरा पंछी है जो खाते हैं वो क्या खाते हैं, माने संसार नामक वृक्ष का, संसार नामक जो वृक्ष है इसका जो सुख दुख नामक जो फल है, दो फल को वो खाते रहते हैं। उसका कभी ऐसा भाव नहीं आता कि महाराज हमको नहीं खाना चाहिए। उसका इतना रुचि है और सुख का दुख का जो दो फल है, वो खाते ही रहते हैं। कभी माना नहीं करते महाराज, बस करो अभी, ऐसा नहीं। जब कोई जीवात्मा का साथ, कोई साधु संघों का वास्तव संग हो जाए तो उसका संसार बंधन तो चला जाता है। वो बोलते इनाफ ऑफ़ इट बहुत हो चुका, हमको नहीं चाहिए। हम देख लिया। हम जगन्नाथ जी का सामने Hari-katha बोलते हैं। बांग्ला में एक जगन्नाथ क्षेत्र है, चैतन्य महाप्रभु का पार्षद का, चागदा, चक्रदह, उसका भागवत कथा है बांग्ला में, लेकिन नहीं भी समझो तो आपका खून गर्म हो जाएगा। वहाँ एक कहानी है, एक बेटिया रानी रोज Hari-katha, बहुत सारे लोग आते थे, इतना आदमी नहीं, बहुत सारे। <laughs> यह सुनने वाला कहाँ है? बहुत सारे आते थे। विशेष कर में हम देखें, एक बेटिया रानी रोज Hari-katha सुनने आती थी। हम मौन रखते थे, व्रत का टाइम में हम बातें नहीं करते, दो तीन घंटा Hari-katha बोल देते, बाकी समय किसी का साथ देखा नहीं है, ऐसा ही नियम है। तो जब व्रत टूटा है तो रोते रोते मेरे को दंडवत किए, तो थोड़ा बहुत चर्चा हुआ, बोले महाराज, हम बोला शादी करोगी नहीं? बोला महाराज आर करने का इच्छा नहीं है, शादी हो चुका। हम हो चुका तो स्वामी कहाँ है? उनका तो सिंदूर नहीं है, कुछ नहीं है। महाराज शादी होने का साथ साथ चार महीना का अंदर स्वामी कार एक्सीडेंट में मारा गया। हमने ये चार महीना का अंदर संसार का स्वरूप को देख लिया और हमारा संसार का कोई रुचि नहीं है। बस आपका कथा सुनते रहे, हमारा संसार बंधन नहीं है। ऐसा कृपा करो कि इसी जन्म में ठाकुर जी मिल जाए हमको। और दोबारा हमको बहुत आदमी बोला दोबारा शादी कर ले, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, सब अकेलापन सूनापन। हम बोला कहाँ सूनापन, ठाकुर जी तो है ही है, जगन्नाथ जी। हर वक्त Hari-katha सुनते रहते हैं। तो हम सोचते रह गए कि ये बेटिया रानी का जैसा बुद्धि सुधर गई, तो ऐसा बुद्धि अगर दुनिया का हर आदमी का सुधर जाए तो हमारा Hari-katha तो कमाल हो जाएगा। और जिसका भी कानों में Hari-katha गया है महाराज, वो कमाली हो गया। जिसका कानों में Hari-katha नहीं गया हमारा, उसका लिए हमारा जुमा नहीं है। लेकिन जिसका कानों में एक बूंद गया है तो उसका रिएक्शन होते रहता है, वो भूल नहीं पाते। और Hari-katha के लिए एक माहौल होना चाहिए। हमको खाने पीने का कुछ दरकार नहीं, कुछ चाहत नहीं, लेकिन Hari-katha के लिए एक टॉप मोस्ट एटमॉस्फेयर दिया जाए, उसमें हमारा आनंद और ज्यादा होता है। Hari-katha तो आनंद है ही है, तो जो भी है, काल कर्म गुणाधीनो, परसों भी बताया था गुणाधीन है सतरजो तम गुण आपको नचा रहा है, हर वक्त नचा रहा है आपको आपको पता नहीं चलता हम हमारा क्या हुआ है, क्यों ऐसा हो रहा है। कर्ता अहम इति मन्नते। गीता में बताया गया, इस श्लोक भी बताया था, जे प्रकृति क्रिया मानानी, प्रकृति क्रिया मानानी, गुण कर्मैर अवसह, है? और क्या बोलते हैं? बोले बाकी जो प्रकृति क्रिया माने प्रकृति हर वक्त हमको सब नचा रहा है, लेकिन हमको लगता है क्या? करता अहम इति मन्नते। हमको लगता हम करता है। ये जो कर्तापन है, यही आपका बंधन का कारण है। युधिष्ठिर महाराज जब भी वैष्णव है, ये लीला कर रहे हैं कि पितृभ्यो चले गए, दुख के मारे रहा नहीं गया, तो नारद जी आके उसको उपदेश देना शुरू किया, राजन आप क्या समझते हो? आप सोचते हो कि किसी का रक्षा करने वाले आप हो? भगवान है, कालो कर्म गुणाधीनो, काल कर्म आपका कर्मों का फल आपको नचा रहा है, एक जन्म से एक जन्म भेज देते हैं, आपका कर्म फल वेदों में भी है, बहुत सारे अभी नहीं चर्चा करेंगे। काल कर्मों और गुण ये तीनों के द्वारा तमाम जगत वशीभूत है, उसका कोई अपना स्वाधीनता नहीं, लिबर्टी नहीं है। They think I have liberty but I can prove there no liberty. स्वाधीन नहीं है। स्वाधीन अगर है तो बोलो आपका सुबह का टाइम में शरीर एक किस्म का रहता है, दोपहर को एक किस्म का और रात को एक किस्म का बन जाता। आपका जो अपना शरीर, जो बोलते हैं हमारा शरीर, उसका ऊपर भी आपका कंट्रोलिंग नहीं है। है आपका? अगर आपका शरीर होते, आपका मन होते, तो आपका बातें क्यों नहीं सुनता, क्यों खराब हो जाता? दिन में छत्तीस अवस्था हो जाता, क्यों, क्या कारण है? तो काल कर्म गुणाधीनो देहो अयम पंचभौतिको, इसका थोड़ा बहुत व्याख्या कर दिया। कथम अन्यांस्तु गोपायेत, हे राजन इसी अवस्था में तुम कैसे सोचो कि एक दूसरे का रक्षक बन जाएगा? संसार में ना तो स्वामी स्त्री का रक्षक है, ना तो स्त्री स्वामी का रक्षक है। ये तो होनहार का खेल है, जिसको जब जाना है वो चले ही जाएगा। ये तो बोलने का बात है। और जड़ जगत का जो फिलोसोफर है वो बोलते हैं marriage is nothing but friendship between two human soul. Marriage is nothing but friendship between two human soul. दो आत्मा के अंदर दोस्ती बन गया।
और जब शादी के लिए हाथों का हाथ रखकर जब मंत्र बोला जाता है वेद में, वहाँ भी ये मंत्र बोला जाता है। क्या मंत्र है? जदिदम हृदयम तबो तदिदम हृदय ममो। तुम्हारा दिल जैसा है, हमारा दिल तुम्हारा साथ मिल गया और दूसरा नहीं है। बहुत सारे तर्क वितर्क आता है। सो जब गांधारी मैया सरी छोड़ दी, माद्री मैया पांडु का साथ आग में छलांग लगाई तो दुनिया का आदमी चर्चा शुरू कर, देखो बेकार है ये सब, क्या पागलपंती है। एक मर गया दूसरा साथ ये जो है, इसका जवाब हम देते हैं खड़ा करके। वो कुछ रिपोर्टर हो, कुछ भी हो, बात नहीं कर पाता। हम प्रमाण कर देंगे, वो स्वामी और स्त्री वो एक हो गया था। एक का मौत हो गया, उसका दूसरे का भी मत हो चुका, वो जी नहीं सकेगा। तुम सोचते हो कि वो आत्महत्या कर रहे आत्महत्या नहीं है, वो सोती बन गया। जो भी आजकल का जमाने ऐसा भाव नहीं है, जो जबरदस्ती आग में छलांग लगा ली जाए उचित नहीं है। जब ऐसा भाव आए, जो स्वामी देवता हमारा भगवान का ही प्रतिनिधि है, हम और उनमें कोई पार्थक्य नहीं है तो एक जाने का साथ साथ स्वाभाविक दूसरे भी मुर्दा ही बन जाता है। ये सब बड़ा दर्शन है। तो काल कर्म गुणाधीन देहो अयम पंचभौतिक कथम अन्यांस्तु गोपायत। राजन, ऐसे अवस्थिति में how you think that you can protect others कैसे सोचते हो कि तुम दूसरे का रक्षक हो? हमने महाराज आँखों का सामने देखे हैं, धाम में एक सांप ने जहरीली सांप सामने है। अब डरने का बात नहीं है, क्योंकि उसका जबा, उसका मुख में एक मेढक को पकड़ लिया। अब जब मैगेट मेढक को पकड़ लिया, इतना बड़ा मेढक है, उसको खा नहीं सकता। आ करके उसको मुख में लिया, लेकिन वो मुख तो खोल भी नहीं सकता, खोलने से भग जाएगा और गिल नहीं सक, और खा नहीं सकता क्योंकि बड़ा है। उस समय में वो मेढक का जो हालत होता है, महाराज, वो देखे हो, और सांप भी उस समय काटने का कोई अवस्था नहीं, क्योंकि काटेगा कैसे, मुख तो ब्लॉक है। वो सामने खड़ा होकर हम देख रहे हैं, बड़ी बाप रे, कैसा हालत है। देखो, नारद जी महाराज कितना सुंदर उदाहरण दिए, सच्चा बात है। चिंता करके देखो आपका ज़िंदगी कैसा है। जैसे सांप ने मेढक को आधा खा के रख दे, ऐसा हालत बन जाता है। जितना सारे जीवात्मा संसार में है, वो सोचते हैं मेरा पिता बचाएगा, मेरा स्वामी बचाएगा, मेरा पोता बचाएगा, मेरा बेटा बचाएगा, कोई किसी को नहीं बचाएगा। बचाने वाला तो ठाकुर जी है। जिस अवस्था में है, चारों ओर आग जल रहा है, उसमें एक बच्चा बच जाता है। बच जाता नहीं?
हमारा ये जम्बू का ही के, जम्बू का कहाँ का, पंजाब का, जलंधर का, न जम्बू का, कौन केस है? एक गुप्ता था, गुप्ता जी, ये गुप्ता नहीं, मदनलाल गुप्ता नहीं, और एक गुप्ता। मदनलाल गुप्ता बड़ा भारी नामी है, बहुत दान दक्षिणा की, करोड़ों करोड़ों रुपया संत महात्मा को। उन्होंने केदारवर्दी का रास्ता में जा रहा था और जाने का टाइम में महाराज कैसा खेल है देखो, वो बस एक्सीडेंट हो गया। और बस एक्सीडेंट होके टायर पूरा पहाड़ का नीचे गिरा, बस रोल होके गिर रहा है। उसी अवस्था में वो जो गुप्ता जी, उसका गोदी में एक बच्चा था, वो पांच सात साल का होगा, छोटा। ठाकुर जी का कैसा खेल है, गुरु जी को शरण किया, परम पूज्य माधव गोस्वामी महाराज का शिष्य है, शरण किया। जब एक्सीडेंट हुआ, रोल होते होते बस गिर रहा है, उसमें क्या है, बस गिरने का साथ साथ बांस का जो पट्टी होता है ना, एक एक कट्टे पट्टी होता है, वो पट्टी एक पट्टी खुल गया। वो जो सीट में बैठा हुआ था, वो सीट का साथ बच्चा का साथ पूरा निकल के एक पेड़ का झाड़ों में फंस गया। अब बाकी बांस रोल होते होते पूरा एकदम कितना हजार फीट नीचे सारे मर गया। और वो, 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 वो कांपते रह गए। क्यों? वो झाड़ में अटक गया वो सीट। अब बच्चा जैसा है वो जैसे बैठा था हरिनाम कर रहा था वैसे ही है, लेकिन अब कांप रहा है। अब कौन बचाएगा? सीट फंस गया, गिरने का और चांस नहीं क्योंकि फंस गया। अब उठाए कौन? कम से कम पचास एक सौ फीट नीचे तो है। अब बाकी आदमी सारे ऐसा नीचे चला गया, उसका सारे के सारे मौत हो गया। अब आपका सामने my question is that who give protection to him? को किसने बचाया उसको बोलो? भगवान, गुरु। गुरु बचाते हैं ना, गुरु रूप में कृष्ण ही तो आते हैं। तो देखो एक बच्चा के साथ, पांच सात साल का बच्चा का साथ पूरा वो बच गया और कोई असुविधा नहीं है उसको। बाद में उठाया गया, वो रोते रोते बोलना लगा, मेरा गुरु जी क्या है देखो, मेरा मत तो हंड्रेड परसेंट था, और कैसे ऐसे हुआ कि एक पट्टी ही निकल गया और मेरा सीट पूरा उठ के पूरा झप्पा झोप में जो अटक गया। तो जिसको बैठा लो चेयर में, जिसको बांचना है, जिसको जीना है, ठाकुर जी उसको प्रोटेक्शन देगा, और जिसको जीना नहीं है उसको प्रोटेक्शन किसी भी हालत से नहीं मिलेगा। तो नारद जी ने कह रहे हैं कि देखो राजन, आप ये चिंतन मत करो, आप दूसरे का रक्षा वाले बनके बैठे हो क्या? ठाकुर जी है, आपका पितृत्व है, वो जो विदुर जी है, गंधारी मैया है, उसका पीछे मत जाओ। और सही है, सलामत है, उसका कोई चिंता तुम, तुम्हारा नहीं है। और ठाकुर जी उसको मार्गदर्शन किया, संत महात्मा विदुर जी उसको रास्ता दिखाया, उन्होंने पूरा हिमालय के उत्तर दिशा में चल पड़े और जाके सहस्त्र धारा में उधर जाके अपना झोपड़ पट्टी बनाया, फूस और घास से, और वहां बैठ के भजन शुरू किया। राजन चिंता मत करो, उसका मंगल मंगल का रास्ता बंद था इतना दिन तक, लेकिन संत महात्मा का कृपा के द्वारा उसका मंगल का रास्ता खोल गया। उसका उसका पीछे दीवार बनकर खड़ा मत हो, उसको मंगल होगा ही। विदुर जी उसका पीछे पीछे गया, देखते रहेंगे कि इसका मंगल कैसा हो रहा है। देखे कुटिया बनाकर उसका अंदर बैठे हुए हैं और भजन करते करते अपना मन को वशीभूत किया, चंचल मन को। उसका बाद अंदर में जोगाग्नि को इकट्ठा किया और ब्रह्मरंध्र से आंख प्रज्वलित हुआ और महाराज उसका शरीर का उत्क्रमण हो गया। सारे शरीर का साथ वो कुटिया जो है पत्ता का वो जल के खाग हो गया। और गंधरी मैया भी अपना स्वामी स्वती है, पति का साथ अपना शरीर को छोड़ दी। और विदुर जी महाराज ने थोड़ा मुस्कुराया और ठाकुर जी का ओर देखा, ठाकुर जी तुम्हारा क्या महिमा है, जिन्होंने जिंदगी भर अपना बंधन में रहा। क्यों? यो कैसा बंधन? संसार बंधन। ये हमारा पोता है, ये हमारा बेटा है, दुर्योधन है, ये जितना भी खराब कम करे उसका पीछे कोई भी एक भी शासन नहीं किया। जबकि विदुर जी बोला, राजन ये उचित नहीं है, आपका ये लड़का दुर्योधन अन्याय कर रहा है, इसको रोको। लेकिन उल्टा क्या हुआ, दुर्योधन आके गाली देके ये दासी पुत्र को कौन लाया, इसको निकाल दो यहां से, राजधानी से घार धक्का देके निकाल दिया। हाय हाय हाय, महाभागवत वैष्णव का जहां अपमान होता है वहां तो सारा चीज जल के खाक हो जाता है, कुछ चीज बचता नहीं। जो भी है बात ये है, जो चर्चा करने के लिए हमको आदेश किया था प्रभु जी महाराज जी का भी इच्छा है। ये तो आपका जीवन जिंदगी का थोड़ा कहानी हमने बताया कैसा है भागवत का प्रमाण से। अब हम वापस आए थोड़ा चर्चा में, जो संप्रदाय विहीना Mantra अस्ते निष्फला मतः। पद्म पुराण में खुल्लम खुल्ला बताया गया, ये परंपरा नहीं अगर है आपका गुरुकरण में तो आपका गुरुजी ग्रहण किए हो, इसमें पावर नहीं रहेगा। समझ अगर आपका परंपरा के अनुसार आपका दीक्षा नहीं है तो आपका दीक्षा का कोई पावर नहीं आएगा। तभी आपका अंदर में शक्ति आएगा जब परंपरा से जुड़े हुए है आपका। अगर हमारा साथ हमारा गुरुजी, उसका परम गुरुजी, परमेष्टि गुरुजी, परम परमेष्टि गुरुजी, ऐसा करके पूरा गुरु परंपरा का हमारा साथ अगर जुड़ा हुआ है relation so you can feel some power in me. अगर हमारा अंदर में कपट भाव है, परंपरा नहीं है, हमारा आचरण नहीं है, हमारा अंदर दूजा भाव है, तो हमारा अंदर में कोई पावर नहीं होगा। आप लोगों को उठा के मेरा गोदी में ले आए और ठाकुर जी का पास पहुंचा दे, मेरा क्षमता नहीं होगा, हो नहीं सकता। एक एग्जाम्पल दे दे, बहुत इंटेलिजेंट हो आप लोग। जैसे हमारा गांव में एक बड़ा ट्रांसफार्मर बैठा हुआ है, लगाया गया, वो ट्रांसफार्मर से चारों ओर करंट का ब्रांचिंग हो गया, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर जानते हैं सब। उसका बाद ये मंदिर में बड़ा भारी 440 वोल्टेज का एक लाइन मीटर बैठाया गया। वो मीटर का साथ बाबा का घर, मंदिर में जहां जहां कनेक्शन जरूरी है सारे पॉइंट लेके उसका साथ जोड़ दिया। वो मीटर ऑन रहेगा, इसका साथ साथ सारे जो तमाम लाइन है, लाइन ठीक रहेगा तो वहां ऑन होने का साथ साथ सारे बत्ती जल जाएगा, राइट। अगर किसी भी जगह एक बत्ती नहीं जल रहा है तो इलेक्ट्रिकल मिस्त्री बोले महाराज ये जलना चाहिए, सारे बत्ती जल रहा है, ये क्यों नहीं जल रहा है? मेन ठीक है, सारे टेस्टर देके देखा है, बोले हमारा बाबा का घर में शायद कुछ होगा, फ्यूज हो गया होगा, या तो लाइन का डिस्टर्बेंस है। वो पकड़ के उसको अगर लाइन को ठीक कर दो फिर बत्ती जलेगा, है कि नहीं? ऐसे हमारा गुरु परंपरा का साथ जो सुबह में गाते हैं, ये गुरु परंपरा का साथ हमारा अगर कनेक्शन है, हमारा अंदर भी 440 वोल्टेज हाई पावर रहेगा, उसमें से आपको भी हम करंट दे सकता। लेकिन अगर नहीं है, मुझ में भजन का कमी है, को रुपया पैसा कामिनी कंचन का चक्कर में फंसा हूं, रावण का माफिक, तो मेरा अंदर में पावर आए, आए नहीं सकता। गुरु परंपरा का समझ गया, बहुत इजीली हम एग्जाम्पल दे दिए। तो ये एग्जाम्पल आप समझ लो कि बहुत सारे महात्मा हुआ है, मैं भी एक महात्मा बना है, लेकिन असली महात्मा नहीं हुआ। रावण भी महात्मा बना था, लेकिन उसका कोई परंपरा नहीं था, था कोई परंपरा, वो तो ऐसे ही बेस बना लिया सीता जी को हरण करने के लिए, तो उसका अंदर में स्पिरिचुअल पावर, आध्यात्मिक शक्ति नहीं था। क्यों? वो तो चीटिंग करने के लिए आए।
ऐसा अगर देखा जाए, आपका अगर परंपरा का अनुसार आपका हरिनाम दीक्षा हो जाएगा तो you can feel some power in you. Of course आपको गुरु वैष्णव का आदर्श पालन करना पड़ेगा। परहेज, डॉक्टर बता के गया, वैद्य बता के गया, परहेज आपका काम है, परहेज में लापरवाही करोगे तो आपका बीमारी नहीं जा रहा है that for that doctor is not responsible doctor responsible भक्त बोलेगे, तुम बोलो, परहेज किया? बोलो, नहीं किया हमने ये तो हम क्या करें? दवा काम नहीं किया। तो एक साधु गुरु वैष्णव का जो दवाएँ हैं, वो हंड्रेड परसेंट पावरफुल है। ये हमारा कहना नहीं, शास्त्रों का कहना है। शास्त्रों में बोला हुआ है, अग्नि पुराण या कौन सी शास्त्र में तो बोलते रहते हैं। बचन सूर्य तेजस्वी है, बन्ही सूर्यो ब्राह्मणेभ्यो, बन्ही सूर्यो ब्राह्मणेभ्यो तेजियान वैष्णवो सदा। क्या बोला? बन्ही कौन है? आग। बन्ही, आग का दूसरा नाम क्या है? बन्ही। बन्ही। आग का दूसरा नाम है बन्ही। बन्ही सूर्यो, आसमान में जो सूर्य देवता है, बड़ा तेजस्वी है। जेठ का महीना में बाहर में जाओ वृंदावन में और प्रोटेक्शन लेके ना जाओ तो मर भी सकता है। लू लग गया तो मर जाएगा। उसके लिए व्यवस्था है। बहुत सारे मिश्री और बहुत सारी चीज़, पानी, एक लोटा पी के पी जाना है। और राजस्थान में प्याज आदि लेके जाता है तो हमारा चलेगा नहीं वैष्णवों में। आलू बखड़ा होता है, एक फल, उसको दो खा के जाओ, जितना भी धूप में पाँच घंटा घूमो कुछ नहीं होगा। एक खट्टा मीठा एक फल होता है, आपका इधर क्या बोलता है हमको मालूम नहीं। तो खा के जाओ तो कुछ नहीं होगा। तो ऐसा करके बन्नी सूर्य तेजस्वी है और बन्नी आंख तेजस्वी है, सूर्य तेजस्वी है, ब्राह्मण भी तेजस्वी है, आचरणशील, उसका पीछे मत लागो, उसका हरण मत करो, ज़मीन जायदाद संपत्ति मर जाओगे। भगवान श्री कृष्ण ने उदाहरण दिया भागवत में, कभी हमारा समय हो तो हम बताएँगे। द्वारिका में भगवान श्री कृष्ण कैसे उदाहरण देके दिखा, देख जितना सारे लड़का है पोता पोती दिखा दिया, देखो ये मज़ाक नहीं, कोई शुद्ध ब्राह्मणों का कुछ हरण नहीं करना, एक पैसा भी वो आंख में जला के रख देगा, बिल्कुल नहीं करना। और वैष्णव तो सबसे ऊँचा है, बोले सूर्य है उससे भी तेजस्वी है, आग है उससे भी तेजस्वी है, ब्राह्मण तो कहना ही क्या, वैष्णव जो है भगवान को जो हृदय में ऐसा करके धारण करके रहे प्रेम के मारे, उसका जो तेज है वो आप बोलने का बाहर है। ये शास्त्रों का प्रमाण हमने दिया। बन्ही सूर्यो वैष् ब्राह्मणेभ्यो तेजियान वैष्णवो सदा। तो बात ये बनता है, परंपरा के अनुसार आप अगर भजन करते रहो तो आपका पावर आते रहेगा। ये जो चार संप्रदाय का बारे में पद्म पुराण में बताया गया, चार संप्रदाय कौन कौन है? एक तो माध्वाचार्य माध्वाचार्य है, निम्बार्को विष्णु स्वामी हैं और निम्बार्काचार्य, चार चार संप्रदाय। ये चार संप्रदाय के साथ ताल्लुकात अगर है तो आप भजन में आगे चलोगे। अगर चार संप्रदाय में एक भी संप्रदाय के साथ का ताल्लुकात नहीं है तो पद्म पुराण में खुल्लम खुल्ला बता दिया, जो मंत्रो आपको मिला है वो मनमानी मंत्रो, ये मनमानी मंत्रो, ये मंत्रो वास्तव मंत्रो नहीं है। वास्तव मंत्रो तो गंगा की धारा का माफी Guru परंपरा में हमारा पास आया, समझा मेरा बात? अब जो रामानुज संप्रदाय है उससे रामानंदी संप्रदाय उसका साथ ताल्लुकात है। आप अगर बोलोगे रामानंदी संप्रदाय तो अलग अलग नहीं है, रामानंदी संप्रदाय रामानुजों से आया है, उसका धारा है। जैसे आपको बोले हमको एक लोटा गंगा का पानी लाओ, आप अगर दौड़ के गए और तापी नदी, तापी नदी से, तोई नदी से एक लोटा पानी लेके बोले महाराज गंगा का पानी ले, ये झूठा है, गंगा का पानी तो है नहीं, ये तोई नदी का पानी है। लेकिन गंगा, गंगा का पानी चाहिए तो गंगोत्री होकर बहती हुई गंगा जहां जहां जाती है ब्रांच होकर, उसी जगह जाके हमको गंगा, उसी गंगा नदी में जाके लोटा को डुबा के पानी लाना पड़ेगा। अगर आप दूसरा नदी में जाओ अब बोले गंगा नदी का पानी मिल गया, वो झूठा बात है। गंगा नदी जहां जहां से जाती है, पद्मा गंगा मंदाकिनी, वो तो गंगा का ही एक एक धार है। जहां गंगा बहती हुई जा रही है वहीं आपको जाना पड़ेगा, वहां से ही पानी आपको लेना पड़ेगा, तभी माना जाएगा ये गंगा का पानी। ठीक सेम एग्जाम्पल Guru परम के अनुसार जैसे हमारा गौड़ीय मठ में गाते, कृष्ण हिते चतुर्मुख হয় कृष्ण सेवन मुख है, ब्रह्मा हिते नारदेरो मोती, नारद होइते व्यास, मध्य कहे व्यासदास, पूर्ण प्रज्ञ पद्मनाभ मोदी, ऐसा पर हम गाए तो बहुत सुंदर लगे, लेकिन समय नहीं है, गाड़ी वाले खड़ा है, हमको जाना पड़ेगा। <laughs> हमारा दोस्त है राजा जी का। <laughs> तो सुबह का टाइम में गाता है, यहाँ गाना होना चाहिए सुंदर में, बहुत सुंदर गौड़ीय संप्रदाय गाना है। कृष्ण हईते चतुर्मुख হয় कृष्ण सेवन मुख, ब्रह्मा হইতে नारदेर मोती, नारद হইতে व्यास, मध्य कहे व्यास दास, पूर्ण प्रज्ञ पद्मनाभ गति निहरि माधव वंशे अक्षव परम हंसे शिष्य বলি अंगीकार करे अक्षबेर शिष्य जय धर्म तीर्थ नामे परिचय। ऐसा करके हम गाते चले, पूरा परंपरा सब आ जाए। तो ये धारा का साथ हमारा कोई ताल्लुकात है कि नहीं? That is the vital question. ये चारों संप्रदाय जाने माने एवं अप्रूव्ड है। शास्त्रों में है नहीं कि अलाय बलाय कहां से लाया। चार संप्रदाय शास्त्रों में ऑथेंटिक है। चार संप्रदाय के साथ आपका ताल्लुकात है तो आपका मंत्र फायदा देगा। अंतिम में भजन करते रहोगे, you can come out successful in long term future. जरूर अवश्य आपका भजन में कोई गलती नहीं है तो भगवान इसी जन्म में मिलेगा। ठीक है, ये चर्चा होगा हमारा, अभी वो जम्मू में जा रहा है, वहां चर्चा होगा इसका लंबा चौड़ा। बात ये है, हमारा कहना ये है, हमारा जो ये गौड़िया मठ है, ये गौड़िया मठ को माध्व गौड़ीय संप्रदाय बोला गया। आपका इधर पत्रिका आते रहते हैं, उसमें उल्टा लिखने मिलता है कि हमारा गौड़िया मठ का माधव माध्वाचार्यों का तो कोई संबंध नहीं है, ये सब उल्टा उटपटांग। मेरा किताब आठ साल पहले निकल गया, राधा कुंड में एक एक व्यक्ति जो बहस कर रहा था उनका हाथ में पकड़ा दिया, रीड इट, इसको पढ़ो, इसका जवाब दो। आज तक जवाब नहीं आया। लेकिन वो लोग एक ऐसा रास्ता ढूंढते हैं, गौड़िया वालों का इतना पावर है, इसको डाउन करने के लिए ये उटपटांग सब क्वेश्चन उठाता है। गौड़िया मठ का कोई परंपरा नहीं है, ये माधव गौड़िया नहीं है। हम इधर जितना भी बड़ा पंडित है, कोई भी आए, इसका सामने हम प्रमाण कर देंगे। आज तो बात को उठाया, जिसको माध्वाचार्य बोला जाता है, माध्वाचार्य को कृपा मिला व्यासदेव जी से। व्यास गुफा पे गया था, व्यास गुफा जहां हम गए थे, हिमालय में बहुत बार गए हम, वहां व्यास गुफा है सरस्वती नदी का किनारे, और व्यास गुफा में गए थे भागवत लेके। इतना ठंडी है सब जगह। और उस जगह जब व्यास गुफा में गए माताचार्य जी, माताचार्य जी को दर्शन देने के लिए व्यासदेव जी गुहा का गुफा का अंदर से प्रकट हो गया। प्रकट हो गए, कृपा किए, मंत्रोपदेश किए। जब नित्यानंद बाबू का नाम सुने हो, बलराम नित्यानंद, वो तीर्थ अटन करते करते जब व्यास गुफा में गया, व्यासदेव जी छड़ंग लगाकर उठे और एक दूसरे को दंडवत किए। ये भी Guru तत्व है, ये भी Guru तत्व, ये तो मूल Guru तत्व है बलराम। व्यासदेव भी जो है शक्तावेश अवतार, एक दूसरे को दंडवत किए। सब कहानी है, कहानी नहीं है, वास्तव फैक्ट इसमें। तो हमारा परंपरा इतना तगड़ा है, जो चैतन्य महाप्रभु का जो वाणी है, पृथ्वी में जितना ग्राम और शहर है, सारे जगह मेरा नाम फैल जाएगा। और फैलाने वाला कौन है? एकमात्र गौड़िया मठ है। फैलाने वाला कौन है?
गौड़िया मठ है। और इस्कॉन जो है, ये भी गौड़िया मठ से ही पैदा हुआ। गौड़िया मठ का बाहर नहीं है। बाबा बोल नहीं सकता। हमारा जो भक्ति वेदांत तो स्वामी महाराज, वो तो हमारा काका गुरु है। हमारा गुरुदेव का छोटा गुरु भाई है। हमारा काका गुरु है। उन्होंने फिर इस्कॉन प्रतिष्ठा किया तो बोलो, इस्कॉन जो प्रतिष्ठा हुआ गौड़िया मठ नहीं है? गौड़िया मठ से आए हैं। उसका जन्म कहाँ से हुआ, पैदा कहाँ से हुआ? वो अगर बोले गुड़िया मठ का साथ संबंध नहीं है तो ये तो हो ही नहीं सकता। मैया को बोले, ये मेरा मैया नहीं है तो हो सकता? ये मैया से हमारा जन्म हुआ। ऐसा नहीं हो सकता कभी। झूठा बोलने से होगा नहीं। तो हमारा परंपरा हर हालत में है। कैसा परंपरा का विन्यास है, परंपरा कैसे आते हैं हमारा सामने, और Srila Bhakti सिद्धांत तो सरस्वती गोस्वामी ठाकुर प्रभुपाद के द्वारा उनका शिष्य जो है शिला भक्ति प्रदीप तीर्थ गोस्वामी महाराज से लेकर शिला भक्ति हृदय वनुदेव गोस्वामी महाराज, शिला गोस्वामी महाराज जी, गोस्वामी महाराज, भक्ति सारंग गोस्वामी महाराज, सारे हमारा Guru वर्ग जो है लाजवाब एकदम नीचे दूर से। लाजवाब एकदम प्रचार किया पूरा दुनिया में। उसका बाद श्रील स्वामी महाराज बहुत बात फॉरेन में गए, प्रचार किए। अब आम आदमी का साथ ऐसा सीधा भाषा में चर्चा किए, वो लोग तो कठिन बात समझते नहीं। हमारा गोस्वामी महाराज से वन महाराज से लेकर और शिला भक्ति हृदय वनुदेव गोस्वामी महाराज का अंग्रेज़ी जो है, ब्रिटिश लोग डरते थे। अभी जी जाओ वृंदावन में ओरिएंटल कॉलेज ऑफ़ फिलोसॉफी जो है, वो हमारा वन गोस्वामी महाराज का प्रतिष्ठित है। नंद गाँव में जाओ, जहाँ कृष्ण भगवान का भी वहाँ कॉलेज है, वहाँ भी है, सारे तमाम दुनिया में। इतना सुंदर उसका प्रचार, इतना पावरफुल है। जब जर्मनी में गए तो जर्मनी लोगों ने बोले, हम आपका अंग्रेज़ी में प्रवचन नहीं सुनेंगे, क्योंकि जर्मन का साथ इंग्लैंड का तो ऑलवेज फाइटिंग रहते रहते और बोले, हम सुनेंगे नहीं। तो मन गोस्वामी महाराज बोले, हमको छह महीना टाइम दो, छह महीना only six months I need to learn German language छह महीना का अंदर जर्मन लैंग्वेज को सीखा और जर्मन लैंग्वेज में वक्तृता दिया। हमारा पास सब है my lecture in England and Germany सब बहुत सा टफ किताब सब, पुराना जमाने का। हमारा रसामृत सिंधु का ट्रांसलेट संभव नहीं, बाबा थोड़ा सुना है, आप लोगों को जानकारी है नहीं, ये सब बोलने से कोई फ़ायदा है नहीं। बहुत शास्त्रों का एकदम निचोड़, जिसमें इतना सेंटिमेंट है, भगवान राधा रानी, भगवान कृष्ण का साथ संबंध गोपियों का, इसको अंग्रेज़ी में अनुवाद करना ये असंभव है, इम्पॉसिबल, क्योंकि अंग्रेज़ी में ये सब शब्दों नहीं है। लेकिन फिर भी बनु गोस्वामी महाराज भक्ति रसामृत सिंधु को ट्रांसलेट किए, लेकिन ठाकुर जी का यही लीला है, ओनली फ़र्स्ट पार्ट तीन पार्ट है, इसका फ़र्स्ट पार्ट ट्रांसलेट किया। हम्म वो उसका फ़र्स्ट एवं सेकंड पार्ट होता है। उसका फ़र्स्ट पार्ट किया और बाकी पधर गए, जगत से चले गए। तो हमारा परंपरा कैसा है, इसका बारे में आपको चर्चा करेंगे। आपका बड़ा भारी जोश आएगा, अंदर में पावर आएगा, बोले हमारा परंपरा इतना तगड़ा है। और देखो, हरिनाम के बारे में हम चर्चा करना शुरू कर दे। हरिनाम और हरि अभिन्न है, इसका बारे में कम से कम दो चार घंटा लगेगा। तो वो भी एक दिन में ना आए धीरे धीरे हम चर्चा करते रहें तो आपको समझ में आएगा। हम थोड़ा टच करते चलेंगे, इसमें हमारा भी सेटिस्फेक्शन नहीं आएगा, आपका भी सेटिस्फेक्शन नहीं आएगा। लेकिन हम आपको ये बोलते हैं, जो आप ये विश्वास करके हरिनाम करो, जो हरि है सो हरिनाम है। ऐसा विश्वास करके करते चलो। और बहुत सारे गौ माता के ऊपर बहुत सारे प्रवचन होते रहते हैं। ये प्रवचन हमारा नहीं है, ये सोचना नहीं कि श्याम बाबा ने किया। सारे हम वंदना करके बैठते हैं और प्रभुपाद जी हमारा गुरुवर्ग हमारा जवान से बोलते हैं, हम नहीं बोलते हैं। तो इस सब Hari-katha को सुनने से हमारा हंड्रेड परसेंट विश्वास। कभी भी न्यूज़पेपर का मापिक मत सुनो। एकांत में सुबह में साफा होकर एक आसन में बैठो और थोड़ा सा आस्ते Hari-katha को चला दो और हरि नाम करते रहो, देखो कितना पावर आएगा। क्योंकि बाकी समय आपका टेंशन बने रहेगा, सेवा दूर धूप। जिस समय आपका लीजर टाइम एकदम अटेंशन लगा के बैठना, Hari-katha सुनते रहो, ये तो सेवा है। ये लोग सेवा के लिए आए हैं, देखो कहाँ से। ये लोग सेवा के लिए आए हैं, जो सेवा चाहिए वो बोलो, सेवा करने के लिए तैयार है। हम क्या सेवा आपका कर सके, बोलो, आदेश करो। हम सेवा करने, हम दास हूँ, गुरु वैष्णव का दास है। हमारा कोई मालिक होने का कभी इच्छा नहीं है ज़िंदगी में। आज तक अगर हमारे मालिक होने का इच्छा होता तो हम फॉरेन कंट्री में होते, विदेश में प्रचार करते, हज़ारों लाखों शिष्य होते। हमारा ये इच्छा नहीं है। हमारा इच्छा है गुरु वैष्णव का दास बन के रह जाए और सेवा करते रहें, ये करते आया है और बाकी ज़िंदगी ऐसे चले। बाबा महाराज के साथ भी ये आशीर्वाद लेके वैष्णवों का पास आज्ञा लेता हूँ, क्योंकि बहुत दूर जाना है, वहाँ भी प्रवचन है। आप लोगों में जो जाना चाहते हो, राजा जी का खुला एकदम दरबार है, जा सकते हो, इनविटेशन दे के गया, उसका दोस्त बैठा हुआ है। यहाँ ही हम समाप्त करें, क्षुद्र प्रवचन का विश्राम दे। वांछा कल्पतरु के पास सिंधु पतितानंग पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः।